देवतात अन मिर्ची जब हम मिथालीजी को डिसकस करते हैं, पुराणों को डिसकस करते हैं, रामायन महभारत को डिसकस करते हैं, तो कहानी is a very important. एक बहुत अच्छी कहानी आदा रही है, जो वेद में जो इंद्र है, उसको तो बहुत ही high position दिया गया है, लेकिन धीरे धीरे जब पौराणिक tradition शुरू हुई, इंद्र को थोड़ा inferior position दिया गया है, कि उसके पास सब कुछ है, लेकिन वो insecure है, इसलिए उसे भगवान की आव कि वो कृष्ण भगवान के पास जाते हैं, कहते हैं कि नरकासुर नामक एक सुर है, जिसने स्वर्ग के उपर खावा भोल के सब कुछ चुरा लिया है, आप प्लीज नरकासुर को डिफीट कीजिए, कि इसको देवता भी डिफीट नहीं कर सकते हैं, तो कहते हैं कि कि जो पत्नी है सत्यभामा, वो कहते हैं कि देखो सब कुछ आप इंदर्व को रिटर्न कर रहे हो, उनसे कुछ तो फीज मांगो, तो कृष्ण के ते मुझे तो कुछ नहीं चाहिए, लेकिन सत्यभामा कहते हैं कि मुझे तो कुछ चाहिए, मुझे वो पारिजात पेड़ जो है वहाँ पे स्वर्ग में वो मुझे धर्ती पे लाना है, तो कृष्ण जाके इंदर को कहते हैं कि देखो तुमने जो कहा मैंने कर दिया, मैंने नरका सुर को डिफीट करके वो जो भी चुराया था आपको लोटा दिया है, लेकिन मुझे छोटी एक चीज भेट अरे बापने मैंने तुझे इतना हेल्प किया, तो थोड़ा मुझे हेल्प नहीं कर सकता, मतलब रेकोगनिशन दे रहा है, रिवॉर्ड नहीं दे रहा है, होता है ना कंपटीज में लोग हमारा काम लेते हैं, हम हम बलते हैं कि सर थोड़ा एक इंक्रिमेंट दे दीजे ये बोनस देते नहीं है तो ये इंद्रस्वभाव है लेता है सब कुछ देता कुछ नहीं है